Shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
बापू ने जूते दिए हैं, देख लो।
खूबसूरत है, लेकिन तुझसे ज्यादा नहीं।
ए बाबू, जूतों से अपनी शकल का मुकाबला करत हो?
अरे नाराज क्यों होती है धनिया, तेरी शक्ल तो मेरी शक्ल से भी अच्छी है, है ना? चल अपने हाथों से जूते पहना दे मुझे। आजा।
ये हमरा काम नहीं है।
फिर इस काम की कीमत क्या लेगी छोकरी?
इसकी कीमत तो तुम खुद ही रख लो छोटे सरकार, और अपने हाथों से जूते पहन लो।
ठीक है, तू कहती है तो खुद ही पहने लेते हैं।
हाँ हाँ, खूब देख लो, फिटिंग विटिंग बराबर है ना, कहीं दबा दो तो नहीं? अरे ओ बाबू, ये घूम घूम कर हमका का देख रहे हो? अपने जूते को देखो, कहीं काटो तो नहीं?
अरे जूता तो नहीं काटता, तू बात बात पे जरूर काटती।
हाँ, ये बात जान लो छोटे सरकार, हमरे कांटे का मंत्र नहीं है।
जसवंत सिंह के पास हर जहर का इलाज है। बोल कितने पैसे?
बापू ने 50 बोले हैं।
ये ले, 50 बापू को दे देना, ऊपर के 30 तेरे।
पैसे के गर्मी धनिया को नरम नहीं कर सकती छोटे सरकार। ये लो ऊपर के 30।
हम दी हुई चीज वापस नहीं लेते, ये हमारी शान के खिलाफ है लड़की।
अरे तुमरी शान तो बाबू गांव भर के छुकरिया जानत है, वापस तो तुम ब्याज समेत लेते हो। ये पड़े हैं, उठाई लेना, अंधेरे उजाले में तुम्हारे सिगरेट पाने के काम आएंगे।
कौन है भाई? क्या हुक्म है मेम साहब?
अरे तू भी आके नहा ले।
मैं? अरे मेम साहब, मैं इसमें नहाऊंगा तो तुम मैली हो जाओगी।
जरा मेरा हाथ तो पकड़ ले।
हाँ आओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ।
हाँ हाँ।
अरे बाप रे बाप,
क्यों, क्या हुआ?
कुछ नहीं मेम साहब, हमको जरा दिन में तारे नजर आ रहे हैं।
तो फिर इन तारों को तू अपनी गोद में क्यों नहीं ले लेता?
मेरी गोद खाली नहीं मेम साहब।
अरे सुन तो, वहां से मेरा तौलिया तो उठा ला।
तौलिया?
हाँ
हाँ मिला है, ये ले।
जरा पोंछ दे तो, पोंछ दे।
हाँ हाँ।
अब कैसा लगता है?
अरे मेम साहब, हमका तो ऐसा लागत है जैसे हम अपन गैया का पसीना पोछा था।
बुद्धू कहीं का। तुझे उस गवार छोकरे की सूरत में क्या नजर आया जो उस पर मर मिटा?
अरे उसकी सूरत में तो हम जिंदगी देखे हैं मेम साहब।
और मेरी सूरत में?
बुरा ना मानना मेम साहब, तुम्हारी सूरत में तो हमका पाप दिखता है।
इडियट।
इडियट इसका मतलब होता है?
इसका मतलब है तू बहुत खूबसूरत है। <laughs> अच्छा मेरा हुक तो खोल दे।
ये नरक का दरवाजा हमसे काय खुलवा तो मेम साहब, हम बर्बाद हो जा।
जीवा, जीवा सुन तो।
भाग ले रे जीवा, भाग ले।
केशवराम,
नमस्ते मुनीम जी।
ऊपर क्यों गया था?
जी मैं बड़े सरकार से फरियाद करने कि मेरी बेटी चंपा का।
तेरी बेटी का बड़े सरकार ने ठेका लिया है क्या? तुझे मालूम है उनकी तबीयत खराब है और तू अपनी बेटी की कथा लेके पहुंच गया। डॉक्टरों ने उन्हें आराम का हुक्म दिया है।
मेरा आराम तो मेरी बेटी के साथ चला गया मुनीम जी। क्या करूं, कहाँ जाऊं, कहाँ ढूंढूं, कुछ समझ में नहीं आता। जवान बेटी एकदम से गायब हो गई।
अरे वो अपने किसी यार के साथ भाग गई।
भगवान के लिए ऐसा मत बोलिए मुनीम जी, तुम्हारी भी एक बेटी है, यही तुम्हारे साथ हो जाता तो।
केशवराम, अगर ऐसी बात जबान पर लाया तो तुम्हारी जबान खींच लूंगा।
तुम सुन न सके, लेकिन जिस बाप के दिल पर बीत रही होगी उसका क्या हाल होगा। उसका तो कलेजा फट रहा होगा मुनीम जी।
कलेजा फटता है तो डॉक्टर के पास जा और छोकरी के लिए पुलिस चौकी में। मैंने तुझे नौकरी क्या दिलाई कि अपने लिए मुसीबत मोल ले ली। खबरदार जो दोबारा यहाँ कदम रखा। चल निकल, निकल जा।
भगवान, किसी बाप को ये दिन मत दिखाना।
बता कहाँ है केशवराम की बेटी जिसे तूने धोखे से सूर्या महल में बुलाया था? बता कहाँ है वो?
ये सब बकवास है, गलत है, तोहमत है, मुझ पर झूठा इल्जाम है ये।
जसवंत, तमीज से बात कर। बीमार आदमी से इस तरह बात करते हुए तुझे शर्म नहीं आती?
जसवंत, कान खोल कर सुन ले बदनसीब, जालिम का जुल्म बहुत दिन नहीं चलता, वो एक न एक दिन उसे तबाह बर्बाद कर देता है।
डैडी, कोई बाप अपने बेटे से इस तरह की बात नहीं करता। आप आखिरी वक्त में भी मुझे कर्ज कर रहे हैं। Shut up! आप बदला दे रहे हैं मुझे, बदला दे रहे हैं आप।
क्या कहा? मैं तुझे बददुआ कर्ज सुन लिया तुमने?
चुप हो जाइए, भगवान के लिए शांत हो जाइए।
कह रहा है कि मैं इसे
आइए आइए रहमत खान साहब, सलाम।
सलाम सलाम।
तशरीफ रखिए।
हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया। तुम भी तो बैठो।
जी।
हाँ भैया, अब सुनो, क्या हाल चाल है?
सब भगवान की कृपा है।
शुक्र है।
अरे खान साहब, आप तो बिल्कुल मट्टी में अटे हुए हैं।
अरे भाई,
ठेकेदारी का धंधा है, इसमें तो धूल मिट्टी का ही पाउडर लगेगा। और सच्ची बात तो यह है कालू भाई कि मिट्टी में ही सोना मिलता है।
बजा फरमाया आपने।
<laughs> अरे हाँ भाई, मेरा जूता तैयार है?
खान साहब जूता तो बहुत दिनों से तैयार है, बस आप ही की राह देख रहा था। ये जरा पहन कर देख लीजिए। पहनिए।
नहीं भाई, मैला हो जाएगा, मगर खुदा की कसम क्या नफीस जूता बनाया है तुमने।
बनाया क्या है खान साहब, बन गया है।
अरे रहमत चाचा नमस्ते।
अरे जीती रहो बेटी, जीती रहो। एक गिलास पानी तो पिला दो मुझे।
खान साहब आप हमारा छुआ पानी पिएंगे?
अरे तो क्या हुआ? ला हौल विला कुव्वत। भैया हम तो सीधी बात जानते हैं। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा और न कोई बंदा नवाज।
वाह वाह।
और एक बात और सुनो कालू भाई, गंगा का पानी किसी के हाथ से भी पियो, गंगा का पानी रहता है।
सच्ची बात है।
बस इसी बात पर तू जा और अपने चाचा के लिए गिलास पानी ले आ।
क्या बेटी ले आ। खान साहब कितनी ऊंची बात कही है आपने, मन पवित्र हो गया।
<laughs>
ये लो चाचा।
जा बेटा जा।
पहले गुड़ फिर पानी।
अरे हाँ गुड़ बचपन में खूब चुरा चुरा के खाया करता था। बेटा कलेजा ठंडा हो गया। अरे हाँ पैसे?
खान साहब पैसे तो आप पेशगी दे गए थे।
अरे दे गया था मैं?
हाँ खान साहब।
अच्छा तो भाई चले। और हाँ कालू भाई, मेरे लायक कभी कोई खिदमत हो तकल्लुफ न करना, अपना समझ के कह देना।
खान साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अच्छा खुदा हाफिज़।
नमस्ते।
जीती रहो।
बापू, रहमत चाचा कितने अच्छे आदमी हैं।
मुंशी जी 100 किलो।
शाबाश। बाबूलाल जी, 1/4 रामू की यानी कि 25 किलो और 75 किलो छोटे सरकार को।
अरे अरे मुनीम जी, ये कैसा अन्याय है? आधे के बदले 1/4, ये कैसा अन्याय है?
मुनीम जी, बटाई ऐसी ही होगी तो हम गरीबों का काम कैसे चलेगा?
पिछले साल बरखा कम होने से फसल भी कमजोर हुई। फसल कमजोर हुई तो हम क्या करें? न हम ईश्वर हैं न मेघदूत। बरखा नहीं हुई इसमें मेरा क्या दोष?
मगर मुनीम जी, बड़े सरकार के जमाने में तो आधे की बटाई हुआ करती थी।
भला पुराने रीति रिवाज कैसे टूट सकते हैं मुनीम जी?
अरे क्यों नहीं टूट सकते मूर्खो, रीत बनाना और रीत तोड़ना भी तो बड़े लोगों की रीत है। क्यों my dear Munim?
बड़े सरकार के बखत में बहुत मौज मजा उड़ा लिया, अब छोटे सरकार का राज है। क्यों master Birju?
You are right my dear Munim ji, बड़े सरकार के जमाने में बड़ा हिस्सा, छोटे सरकार के जमाने में छोटा हिस्सा।
चल चल अपना काम कर।
अरे हम क्या काम करेंगे, काम तो तुम दिखा रहे हो my dear.
My dear का बच्चा, तुम सब कान खोल कर सुन लो, आज से बटाई ऐसे ही होगी।
तो तुम्हारा मतलब है कि हमारे बाल बच्चे भूखे मर जाए?
बाल बच्चे भूखे मरते हैं तो मर जाने दे, खाने वाले कम होंगे तो तुझे तो भर पेट रोटी मिलेगी, क्या समझे?
क्या? तू क्या करते हो?
अरे अरे, ये सब क्या हो रहा है? अरे अरे सरजू, ये तुम सब काम छोड़कर कहाँ जा रहे हो? देख लो साले, तुम्हारे हाथ में ठीक नहीं होगा, मैं कहता हूँ।
ठहरो भाइयों, सुनो खामोश।
कालू, तो ये सब तेरी जनरली है?
मुनीम जी, भूखे पेट तो बैल भी काम नहीं करते, ये बेचारे किसान कैसे करेंगे?
अच्छा, तो तूने भूस में चिंगारी डालकर आग लगाई है।
चिंगारी तो आपने डाली है मुनीम जी। पहले गल्ले की बटाई चौथाई करवा दी, फिर धोखे से गरीब सरजू की जमीन लिखवा ली। अन्याय की भी हद होती है मुनीम जी, दबे पे चींटी भी काटती है।
याद रख कालू, पछताएगा। अगर छोटे सरकार के मगज में गर्मी चढ़ गई तो तुम सब जुल्म जुल्म चिल्लाओगे।
आप भी याद रखिए मुनीम जी, जुल्म करने वाला भी पापी और जुल्म सहने वाला भी पापी। मैं इन सबको पाप से बचा रहा हूं। मुनीम जी, अब काम रुका ही रहेगा।